नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Business, मैं हूं स्वाति रायना। सुरक्षा के लिए आप अपने जरूरी दस्तावेज और महंगी jewellery बैंक locker में जरूर रखते होंगे और इसके लिए मोटी फीस भी चुकाते होंगे। लेकिन गाजियाबाद के पीएनबी ब्रांच में हुई लूट ने एक बार फिर लॉकर की सुरक्षा पर सवाल खड़े कर दिए हैं। और आज के इस खास शो में हम आपको बताएंगे कि कस्टमर्स के क्या अधिकार हैं और अगर लॉकर में चोरी होती है तो उसे क्या करना चाहिए। हमारे साथ खास एक्सपर्ट्स भी हैं और हमारे रिपोर्टर भी हमारे साथ ग्राउंड जीरो से मौजूद हैं। उससे पहले स्पेशल रिपोर्ट देखिए।
बैंक लॉकर की सुरक्षा पर सवाल, कितना सुरक्षित आपका बैंक लॉकर? गाजियाबाद के पंजाब नेशनल बैंक की मेरठ रोड ब्रांच के लॉकर में चोरी से एक बार फिर बैंक लॉकर की सुरक्षा पर सवाल खड़े हो गए हैं। शनिवार और रविवार की छुट्टी का फायदा उठाकर चोरों ने कस्टमर्स के लॉकर में रखे करोड़ों के सामान और जरूरी दस्तावेज पर हाथ साफ कर दिया। दीवार में छोटा छेद बनाकर ये चोर अंदर घुसे थे। बदमाशों ने तीस लॉकर से करोड़ों के जेवरात और जरूरी दस्तावेज उड़ा दिए। बताया जा रहा है कि बैंक में शहर के कई बड़े कारोबारियों के अकाउंट हैं। ऐसे में बैंक लॉकर से चोरी के नुकसान का अनुमान लगाना आसान नहीं है।
नेशनल बैंक मोदी नगर की शाखा में पीछे से नकब लगा के प्रयास किया गया चोरी का, जिसमें करीब दस लाख के टूटने की सूचना है। उस पर छानबीन की जा रही है, सारी कार्रवाई हमारी।
इस चोरी ने एक बार फिर बैंक लॉकर की सुरक्षा को संदेह के घेरे में ला खड़ा किया है। इससे बड़ी समस्या यह है कि कस्टमर्स को मुआवजा कैसे मिलेगा, क्योंकि बैंक लॉकर में रखे जाने वाले सामान की कहीं लिस्ट तैयार नहीं होती। लॉकर में क्या रखा गया है इसका पता सिर्फ ग्राहक को होता है। आर बी आई की पॉलिसी के मुताबिक बैंक इस बात का जिम्मेदार नहीं होगा कि कस्टमर ने लॉकर में क्या रखा है। चोरी या लूट जैसी घटनाओं के मामले में कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। आर बी आई की पॉलिसी यह भी कहती है कि बैंकों को भले ही लॉकर में रखे कंटेंट की जानकारी ना हो, लेकिन उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी बैंक की ही है। ऐसे कुछ मामलों में ग्राहकों को पहले मुआवजा भी मिल चुका है। पंजाब नेशनल बैंक के गाजियाबाद की ब्रांच के ग्राहकों के लिए मुआवजा पाना इतना आसान नहीं होने वाला है। पीएनबी के शाखा प्रबंधक अशोक श्रीवास्तव के मुताबिक जिन ग्राहकों के लॉकर हैं उन्हें अपने सामान की सूची बैंक को देनी होगी। इसके बाद एक पैनल ग्राहक से पूछताछ कर यह तय करेगा कि उसका बताया गया सामान लॉकर में था या नहीं। इसके लिए ग्राहक jewellery और दूसरे सामान के सबूत दिखा सकते हैं। अब पीड़ितों के सामने समस्या है कि वो पुश्तैनी जेवरात के बारे में क्या सबूत देंगे।
गाजियाबाद बैंक लॉकर चोरी मामले में पीएनबी की बड़ी लापरवाही सामने आई है। पुलिस के मुताबिक बैंक में लगा सुरक्षा अलार्म सेंसर जांच में खराब पाया गया है। इसके चलते चोर जब बैंक में घुसे तो अलार्म नहीं बजा। जिस दीवार को तोड़कर चोर घुसे वो मात्र चार इंच चौड़ी थी। मानकों के हिसाब से ये चौड़ाई कम है। साथ ही बैंक ने अपनी तरफ से कोई सिक्योरिटी गार्ड भी तैनात नहीं किया था। पीएनबी के स्ट्रांग रूम में यह पहला डाका नहीं है। इससे पहले सोनीपत में भी लुटेरों ने सुरंग खोदकर सैकड़ों लॉकर से चोरी की थी। ऐसे में सवाल यह है कि इसे बैंक की लापरवाही ना कहें तो क्या कहें। Yadram Bharti, Zee Media, Ghaziabad.
तो कितना सुरक्षित है आपका बैंक लॉकर और क्या किया जाना चाहिए ऐसे समय में जब बैंक लॉकर से ही करोड़ों की चोरी हो जाए? इस वक्त इस खास पेशकश में हमारे साथ कुछ खास मेहमान हैं, आपसे परिचय करा दें। V K Suri, banking and finance expert हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। श्रीराम खन्ना जी, कंज्यूमर एक्टिविस्ट हमारे साथ हैं। A C Mahajan, chairman banking codes and standard boards of India हमारे साथ हैं। साथ ही हमारे सहयोगी समीर दीक्षित इस वक्त ग्राउंड जीरो से मौजूद हैं। आप सभी मेहमानों का बहुत खास स्वागत है हमारे इस पेशकश में। समीर, सबसे पहले आपसे हम जानेंगे कि बैंक के लॉकर में जब चोरी हो जाती है, घर में पड़े जेवरात या घर में पड़ा हुआ सामान, इंपॉर्टेंट documents, फाइल्स, कैश, आमतौर पर लोग बैंक लॉकर में जाकर रखते हैं ये सोचते हुए कि हाँ, उनकी जो पूंजी है, उनका सामान है, उनके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स सेफ रहेंगे, क्योंकि घर में उनको लगता है कि ये सेफ्टी उतनी नहीं मिलती है। बैंक लॉकर से ही अगर ऐसी चोरी हो जाए तो लोगों का भरोसा उठ जाता है, उनके मन में डर आ जाता है। इतनी बड़ी घटना जो अब गाजियाबाद में पीएनबी बैंक में हुई है, करोड़ों की संपत्ति चोर लेकर फरार हो गए हैं, लोगों के मन में कैसी शंकाएं अब सामने आ रही हैं?
बिल्कुल स्वाति, वाजिब सवाल आपका है और इसी पर हम एक आपसे भी बात करना चाहूँगा कि बैंक में वैसे तो बैंकिंग व्यवस्था में आपका विश्वास है, लेकिन जैसा कि मैं आपसे बात कर रहा था कि अगर लॉकर से किसी प्रकार की घटना होती है, चोरी होती है, तब किस तरीके की शंका आपके मन में रहती है, क्योंकि आप लॉकर ऑपरेट करते हैं, क्या कहेंगे?
डर रहेगा और क्या रहेगा। बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और किसकी है। अगर हम अपना पैसा कुछ रख रहे हैं लॉकर में तो वो बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हम्म। लेकिन लेकिन लॉकर की जानकारी आप बैंक को उतना शेयर नहीं करते हैं, और ऐसे में अगर कोई घटना होती है, जैसे चोरी की घटना होती है, आपको लगता है कि उसमें किसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए या फिर आपके मन में कोई शंका, कोई डर?
Should be noted down, should be noted down
Okay,
all the things which are deposit in the in the locker.
और आपको लगता है क्या इसमें बैंक की जिम्मेदारी ज़्यादा बनती है?
बैंक की ज़्यादा रहती है, बैंक की ज़्यादा है, क्योंकि all the keys are with the bank.
Okay, ये ज़रूर है कि सूचनाएं ज़्यादा शेयर नहीं की जाती है लॉकर की बैंक के साथ, लेकिन ये ज़रूर है कि चूँकि उनके फिजिकल दायरे में है तो लोगों का ये मानना है कि बैंक को भी एक इसमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी बनती है जिसको उनको निभाना चाहिए। जी
समी, लेकिन इस इंसिडेंट के बाद बहुत क्विकली आपसे जानना चाहेंगे, लोगों से आपने बात की होगी, क्या लोग वाकई सेफ महसूस करेंगे कि हाँ बैंकों में भी उनका जो सामान है लॉकर में वो सुरक्षित है?
सीधा सवाल, आपको लगता है कि अगर लॉकर जैसे लॉकर में अगर कोई चोरी होती है, इस तरीके की कोई घटना होती है, आपको तब भी बिलीफ रहेगा बैंक में?
तो हम बैंक में रखें कि नहीं, बिल्कुल नहीं रहेगा, नहीं रहेगा बिल्कुल भी।
ओके।
एक ट्रस्ट होता है, वो वो टूट गया बिल्कुल।
जी
एक दो लोग जिनसे हमने बात करी उनका कहना है कि अगर इस तरह की घटना होती है तो जो यकीन है वो ज़रूर डिगमिगाता है, वो ज़रूर हिलता है और इसमें जाहिर बात है बैंक को भी अपनी तरफ से एक अहम रोल निभाना होगा ताकि लॉकर की भी सुरक्षा बनी रहे और लोगों का विश्वास भी बरकरार रहे। जी
वाकई कुछ लोगों की राय हमने जानी है। समीर, आपने हम तक लोगों की राय भी पहुंचाई है, लेकिन V K Suri ji banking and finance expert के तौर पर आपसे समझना चाहेंगे, अगर लोगों के मन से ये विश्वास उठा है कि बैंक लॉकर में उनकी पूंजी, उनका सामान जो ज़रूरी उन्होंने आ, कुछ अपनी बेटी की शादी के लिए, आप बच्चों की पढ़ाई के लिए सामान रखा हो, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, अगर वो चोर लेकर भाग जाते हैं तो जिम्मेदारी किसकी तय होती है? आर बी आई तो कहता है कि हमारी जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन बैंक में जो गार्ड्स होते हैं उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी तो बैंक्स की ही होती है। तो ऐसे में लोग ये कह रहे हैं कि उनका विश्वास उठ जाएगा, ये बड़ा लूप होल है।
इसमें जो आपका एक सौ बावन सेक्शन है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, उसके मुताबिक बैंक जिम्मेवार नहीं है। लेकिन दो केसेस में, एक आप ये प्रूव कर सकें कि आपने क्या कंटेंट्स थे आपके, दूसरा कि बैंक का कोई लैप्स था, और इस केस में बैंक्स का बिल्कुल सामने क्लियर लैप्स दिखाई देता है कि उसकी जो दीवार है वो चार इंच की दीवार में लॉकर स्ट्रॉन्ग रूम बनाया हुआ है। ये किसी समझ में नहीं आता क्या उनके जो सिक्योरिटी ऑफिसर्स थे जो इंस्पेक्शन करने आते हैं, चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर होता है बैंक का, वो हर ब्रांच को जब वो खुलती है उसका स्ट्रांग रूम बनता है, उसको इंस्पेक्ट किया जाता है और उसको क्लियर किया जाता है, तब जाकर वहां पर स्ट्रांग रूम बनता है। तो वो क्या ये सिक्योरिटी लैप्स उनका नहीं है, उनका बहुत बड़ा ये सिक्योरिटी लैप्स है, अलार्म उनका काम नहीं कर रहा है। और इन लैप्सेस की वजह से अगर लॉकर टूटे हैं, चोरी हुई है, बर्गलरी हुई है, रॉबरी हुई है और लोगों का नुकसान हुआ है, तो इसमें एक्ट में जो मर्जी लिखा हो, पहले भी कोर्ट के केसेस जो हैं वो कंज्यूमर की फेवर में उनके वर्डिक्ट हैं, और इस केस में भी जो है कंज्यूमर की फेवर में ही वर्डिक्ट होगा।
जी
अब कस्टमर को प्रॉब्लम ये आ जाएगी कि वो ये प्रूव करना है कि उनके कंटेंट्स जो थे वो क्या थे अंदर।
जी
अब उसका प्रूफ होना चाहिए। जैसे आपने jewellery खरीदी है तो आपके पास उसकी रिसीट होनी चाहिए। आपकी रिपोर्ट में ये बताया कि पुश्तैनी jewellery है तो उसकी रिसीट कहाँ से होगी? उसकी रिसीट अब ग्राहकों को भी थोड़ा बहुत अपनी अवेयरनेस होनी चाहिए कि वो एक जब भी कोई चीज़ रख रहे हैं लॉकर में उसको इवेल्युएट करवा लें एक सर्टिफाइड ज्वेलर से, ये इसकी वैल्यूएशन है लेटेस्ट, वो एज ए रिसीट काम करेगी और फिर आपको ये प्रूव करने में दिक्कत नहीं होगी कि मैंने ये सामान जो है लॉकर में रखा था और आपको कंपनसेशन उसमें मिल पाएगा।
हम्म
अब इसमें बैंकों को थोड़ा और क्लाइंट कस्टमर यानी फ्रेंडली होना चाहिए, कस्टमर फ्रेंडली होना चाहिए कि प्राइवेट बैंक्स जो हैं वो आपको इंश्योरेंस आर्टिकल्स की इंश्योरेंस करवाते हैं और ऐसे केस में अगर आपकी चोरी हो जाती है तो वो इंश्योरेंस से क्लेम लेते हैं और कस्टमर को पास ऑन करते हैं।
हम्म
पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो हैं, एक भी पब्लिक सेक्टर बैंक जो है वो उसने इंश्योरेंस नहीं लिया हुआ लॉकर के अंदर आर्टिकल्स का। तो सबसे पहले ये मैंडेटरी कर देना चाहिए, जब आप अपनी साइट पर किसी भी पब्लिक सेक्टर बैंक की आप साइट पर जाते हैं तो वहां बड़ा बड़ा लिखा होता है your valuables are secured with us, आपके जितने सामान है वो हमारे पास सुरक्षित है।
हम्म जी,
और उसके बाद अगर ऐसा हो जाता है तो आप section one fifty two of Indian Contract Act दिखा देते हैं कि इसके मुताबिक हम आपको कुछ नहीं देंगे।
हम्म जी
ऐसा नहीं है, यहाँ पर जुडिशरी है, पहले भी जुडिशरी ने डिसीजन लिया है कि थोड़ी बहुत एहतियात जो है कंज्यूमर को ये करनी चाहिए कि एक रसीद बना के रखें, जो सामान रख रहे हैं उसका एक प्रूफ हो, और अगर कैश या कोई डॉक्यूमेंट रखते हैं लॉकर्स में तो उसको एक क्वालिटी, उसको एक
बिल्कुल सर। हम्म हम्म ठीक है, वहां पर एक जो कंज्यूमर की अपनी अवेयरनेस होना बेहद जरूरी है, लेकिन क्या नियमों में जी हम्म
नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें कि कैश और जो आप डॉक्यूमेंट्स रखते हैं वो कई बार क्या है टर्माइट्स और जो है आपके इंसेक्ट्स उसको खा जाते हैं और बाद में कंप्लेंट होती है कि ये मेरे डॉक्यूमेंट्स खराब हो गए।
हम्म
उसको एक पॉलीथीन में, एक प्लास्टिक पाउच में अच्छी तरह से टाइट करके रखें।
जी ठीक है। श्रीराम खन्ना जी, क्या ऐसे नियमों में बदलाव की जरूरत है जहां पर बैंक भी जिम्मेदार हो कि हाँ, अगर किसी की पूंजी चोरी हो जाती है, खराब हो जाती है तो उनको भी इसके लिए पूरी तरह जिम्मेदार ठहराया जा सके?
देखिए, अभी इन्होंने बताया कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का जिक्र किया, पर मैं आपको ये बताऊं कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट नाइनटीन एटी सिक्स ये कहता है कि this law applies in addition to other laws. तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अलावा कंज्यूमर लॉ जो है वो क्लियर करता है कि जो बैंक की सेवा है वो एक सेवा है जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में कवर्ड है, और ये पेड सेवा है, क्योंकि मुफ्त में तो लॉकर दे नहीं रहे, किराए ले रहे हैं, और बैंक के कस्टमर्स हैं जिन्होंने पैसे जमा करा हुआ है, नॉर्मली उनको लॉकर अलॉट किए जाते हैं। तो अगर ये प्रूव कर दिया जाए कि इनकी सेवा में कोई त्रुटि थी, यहाँ तो साफ है कि एक ईंट की दीवार में आपने स्ट्रांग रूम बनाया हुआ है, आपने वो आपने सी सी टी वी कैमरा लगाया हुआ है, परंतु उस कैमरे को देखने वाला कोई नहीं है रात को, फिर आपने गार्ड्स रखा नहीं हुआ, आपका अलार्म ख़राब है। तो इस तरह की जो लापरवाही बढ़ती गई है उससे आम रूप से कंज्यूमर कोर्ट में ये प्रूव किया जा सकता है कि भाई इस डेफिशिएंसी ऑफ सर्विस हुई है और बैंक उसके लिए जिम्मेदार है। अब सवाल आता है, जैसे इन्होंने कहा कि भाई कैसे प्रूव करोगे आप, तो उन्होंने सही कहा कि भाई आप आपकी jewellery है तो jewellery को वैल्यूएट करवा लीजिए।
हम्म
मेरा तो एक सुझाव है, आज जितने लोग मेरी बात सुन रहे हैं ध्यान ध्यान से सुने, अपने बैंक में जितनी jewellery रखी है उनकी एक फोटोकॉपी करवा लें, और jewellery को वापस locker में रख दें, फोटोकॉपी आपके पास रहनी चाहिए और ये प्रूफ होगा कि भाई ये वाला मेरा जो सेट था ये मैंने यहाँ रखा था। और अगर आप ज्वेलर से, सर्टिफाइड ज्वेलर से एक वैल्यूएशन रिपोर्ट करवा लें कि ये बाईस कैरेट की है, इतने इसका वेट था, वो उतना ही काफ़ी है। तो आपके पास कोई साधन होना चाहिए प्रूव करने के लिए कि मैंने क्या नुकसान पाया है। अब चीज़ तो आपकी गुमी है सौ रुपये की और आप बोलोगे जी मेरा तो एक लाख का नुकसान है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कल आप कचहरी में जाना पड़ेगा आपको। अभी पंजाब नेशनल बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इतने सहानुभूतिपूर्वक काम नहीं करते कि वो जैसे ही डाका पड़ा अगले दिन वो पैसे दे दें आपको।
जी।
उन्होंने चौने नहीं देनी आपको, आपको लड़ना पड़ेगा। और मेरा स्वभाव है इन तीस लोगों को जिनकी तीस परिवारों के नुकसान हुआ है कि आप एक अपनी ग्रुप बनाइए और किसी कंज्यूमर एसोसिएशन के माध्यम से कंज्यूमर कोर्ट में सेक्शन बारह वन बी के तहत एक कलेक्टिव सूट डालिए कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में, ताकि बारह तीस लोगों को अलग अलग मुकदमे न लड़ने पड़े। आप इकट्ठा एक केस डाल के और नेशनल कमीशन में आ जाइए कि एक करोड़ रुपए से ऊपर हमारा नुकसान हुआ है तीस परिवारों का, और ये उसमें ब्यौरा दीजिए हर परिवार का कितना है और उससे आप मुआवजा मांगिए।
जी जी, तरीका आपने बता दिया कि कैसे क्लेम किया जा सकता है। हमारे साथ banking codes and standard boards of India के चेयरमैन ए सी महाजन जी भी हैं। महाजन जी, बैंकों के लॉकर की सेफ्टी को लेकर लोगों को अब चिंता सताने लगी है। कई बार लॉकर में से चीजें चोरी हो जाती है और बहुत बड़ा मामला गाजियाबाद के पीएनबी ब्रांच से हमारे सामने आया है। क्या इस पर कोई सलाह आप बैंकों को देना चाहेंगे कि वो बेहतर हिफाजत कैसे करें?
बैंकर्स का जो actually relationship lessor and lessee का है, इसमें तो वही है सजेशन है, रिजर्व बैंक के मापदंड हैं कि लॉकर कैसा होना चाहिए, लोगों को एक्सेसिबिलिटी क्या एक्सेसिबिलिटी कैसे देनी चाहिए। अगर बैंक्स वो फॉलो करेंगे तो ठीक ही होगा। चोरी और नुकसान वही होता है जहां बैंकों से लैप्सेस हुए हैं। Otherwise system I think is quite effective and working okay.
लगता है कि सिस्टम ओके है, लेकिन बैंक लॉकर के मनमानी फीस भी तो वसूलते हैं, अजीबो गरीब शर्तें भी रखते हैं। तो क्या इसमें एक्चुअली जो बीसीएसबीआई है कोई दखल दे सकता है?
Actually, B C S B I only ensure that the commitment should be honored, whatever banks have given the commitment. If charges has been explained properly to the customer and the charges are levied according to that, we do not interfere in that.
Hmm
But uh, the customer should be informed of the charges in time and take an informed decision whether they are to take a locker in that particular bank or not to take that in that bank.
तो पंजाब नेशनल बैंक जो कि गाजियाबाद में एक ब्रांच में बहुत बड़ी चोरी हो गई, करोड़ों का सामान चोर लूट कर भागे और ये बैंक लॉकर में लॉकर में चोरी हुई है जहां पर सेंध मारकर चोरों ने सामान ले लिया। लेकिन आखिरकार अब जो लोगों की गाढ़ी कमाई है, कई लोग हैं जिनके बैंकों के लॉकर में सामान है, काफी ज्यादा कीमती सामान है, उन्हें क्या करना चाहिए? इसलिए वी के सूरी जी, आपने कहा कि हाँ चलिए क्लेम कर ले कर ले सामान, जो आपका सामान है उसका फोटोकॉपी रख ले, jewellery खरीदिए उसकी रसीद रखे, फिर जाकर लॉकर में रखें। लेकिन जो क्लेम करना है क्या इतना वाकई बहुत ज्यादा इतना आसान है?
देखिए ये ये कोई आसान तरीका नहीं है, जैसे अभी खन्ना जी ने भी बताया है, थोड़ा सा अब ये मुश्किल आई है लोगों को, उसके निकलने के लिए उन्हें थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी।
कितनी जल्दी क्लेम मिल जाएगा? कुछ ऐसे केसेस पहले हुए होंगे जब क्लेम ऐसे मिल गया।
पहले कुछ केसेस हुए हैं जिसमें कि कोर्ट ने मुआवजा दिया है, दिलवाया है, कंपनसेशन दिया है।
हम्म
तो बैंक को अगर आज अपनी कोई क्रेडिबिलिटी थोड़ी बहुत उसको इंटैक्ट रखना है, उसको प्रूव करना है कि नहीं we mean business, तो जो पहले केसेस डिसाइड हुए हुए हैं उनको प्रेसिडेंट लेकर वो इन केसेस को डिसाइड कर दे, इन लोगों का कंपनसेशन डिसाइड कर लें, पैनल बन जाएगा, वो डिसाइड करेगा किसके कितने कंटेंट्स थे। हो सकता है लोगों को हंड्रेड परसेंट ना मिले, लेकिन जो मिलेगा कंपनसेशन उनको मिल जाए, क्योंकि यहाँ बैंक की ग्रॉस नेग्लिजेंस है।
हम्म
जो दीवार अठारह इंच की होनी चाहिए और लोहे के साथ बनी होनी चाहिए, उसका प्रिस्क्रिप्शन होता है, वो नहीं बनी हुई है और आपने उसमें अपना स्ट्रांग रूम रख दिया है।
हम्म
और आपके हेड ऑफिस से, आपके जोनल ऑफिस से सिक्योरिटी ऑफिसर्स आते हैं और उसको उन्होंने ओके कर दिया है।
हम्म
आपका अलार्म काम नहीं कर रहा है, आप हर हाल में कोर्ट से भी हारोगे।
जी
तो आपको चाहिए, बैंक को चाहिए कि अभी कंज्यूमर्स का पिछला प्रेसिडेंट देखते हुए इसको ये डिसाइड कर दें उनकी फेवर में कि आप अपना प्रूव करिए आपके पास क्या क्या कंटेंट्स हैं और उसको वो कंपनसेशन दे, ये उनको देना पड़ेगा।
हम्म हम्म जी ठीक है।
और इसके अलावा एक और चीज, इतनी ग्रॉस नेग्लिजेंस है ये तो बैंक को कंपनसेशन ही नहीं, गवर्नमेंट को, आर बी आई को उस बैंक के ऊपर फॉर this gross negligence कोई पेनल्टी भी लगानी चाहिए जो एक एग्जाम्पलर हो, एग्जाम्पल हो दूसरे बैंकों के लिए कि जहां जहां आपके लैप्सेस हैं आप उनको लूप होल्स हैं वहां उनको प्लग कर लीजिए, नहीं तो पेनल्टी लगाई जाएगी।
हम्म ये तो सामने आ गई है। हम्म हम्म लेकिन इस पूरे मामले में तो ये समझ आ रहा है, इस पूरे मामले में ये समझ आ रहा है जिन लोगों के पैसे या सामान या jewellery चोरी हुई है उनको अब काफी धक्के खाने पड़ेंगे, कंज्यूमर कोर्ट जाना पड़ेगा और उसके बाद जाकर उनको इसका कॉम्पनसेशन या वापस मिल जाए।
लेकिन अगर कोई अगर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स इसमें इंटरवीन करे, आर बी आई इंटरवीन करे कि बैंक की एक क्रेडिबिलिटी होती है, उसको रेस्टोर करने के लिए जरूरी नहीं है कि हर बार आदमी कंज्यूमर कोर्ट में धक्के खाए।
श्रीराम खन्ना जी। जी हम्म हम्म लेकिन फिलहाल शायद ऐसी स्थिति नहीं है। श्रीराम खन्ना जी। हम्म हम्म
देखिए, जो हम आप उम्मीद कर रही हैं ना, वो सरकारी बैंकों से उम्मीद ना करिए, क्योंकि सरकारी बैंकों के बोर्ड्स पर ऐसे ऐसे लोग बैठे हैं जिन जो ब्यूरोक्रेटिक हैं, जिनको कस्टमर सर्विस की बहुत कम कमिटमेंट है, और जो कहते हैं जी ठीक है, जो जिसने जाना है जाए कचहरी।
हम्म
अगर अगर बैंक के मैनेजमेंट कस्टमर्स की सेवा में के प्रति वचनबद्ध है तो उनको अभी तक कुछ अनाउंसमेंट कर देनी चाहिए थी कि हमारी गलती है, हम हम माफ़ी चाहते हैं और हम कोशिश करेंगे कि भाई जितना हम आपको कॉम्पनसेशन दे सकें दें। परंतु आज तक अभी तक तो कुछ आया नहीं है। और मैंने इतने साल देखे हैं बैंक्स के मैनेजमेंट्स को, कोई बैंक चवन्नी भी फालतू देने को तैयार नहीं है। आपको जिस तरह गन्ने को कोल्हू में डालने से रस निकलता है, उसी तरह बैंक्स को कचहरी में घसीटने से रस निकलता है। अपने आप ये गन्ना रस नहीं देता।
आपने प्रिकॉशनरी मेजर्स तो बताए, लेकिन आप स्टेप बताइए बहुत क्विकली हमारे तमाम दर्शकों के लिए कि ऐसी किसी के साथ वारदात हो जाए, आ, आ, खुदा ना करे ऐसा हो, लेकिन क्या करना चाहिए उन्हें, अब पहला स्टेप क्या हो इसके बाद?
देखिए, मेरे मन में तो ये है कि आप कोशिश करके देखिए रिजर्व बैंक ऑफ India को, ये सब लोग रिप्रेजेंट करें कि जी पहले केसेस में कोर्ट्स ने ये फैसला किया है, आप बैंक की मैनेजमेंट को डायरेक्टिव दीजिए कि पुराने जजमेंट्स के अनुसार इनको कुछ कॉम्पनसेशन करें। अगर उनको सीधी उंगली से घी उनका निकल आता है तो कुछ देर देख लें, और नहीं आए तो इनको बैंक को नोटिस देके पंजाब नेशनल बैंक के के, के विरोध में तीस के तीस परिवारों को इकट्ठा होके एक किसी कंज्यूमर एसोसिएशन के माध्यम से सेक्शन ट्वेल्व वन बी में नेशनल कमीशन में कंज्यूमर कोर्ट में अर्जी डालनी चाहिए कॉम्पनसेशन की, और उसको उसकी पैरवी करके और उसकी लीगल राइट्स अपने एक्सरसाइज करने चाहिए।
जी,
मुझे नहीं लगता कि आप घर बैठेंगे और कोई आपके घर में,
इस पूरी प्रक्रिया को आमतौर पर कितना समय लग जाता है, कितने टाइम में आपको लगता है मामला सुलझ जाता है?
देखिए ये कोई भी नेशनल कमीशन का जो केस है वो आपको तीन चार साल से कम नहीं लगेगा, ये समझ लीजिए आप।
समीर, और ये जो पूरी वारदात हुई है गाजियाबाद की हम खासतौर पर बात कर रहे हैं, यहाँ पर जिन लोगों के लॉकर में चोरी हुई है, क्या उनके कॉम्पनसेशन के लिए बैंक ने कोई बात की, और जो तमाम मेजर्स बताए जा रहे हैं एक्सपर्ट्स की तरफ से भी, क्या वो स्टेप लेने के आगे तैयारी में है?
स्वाति, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि चूंकि अभी आप देख रहे हो कि मैं खुद ही पंजाब नेशनल बैंक के बाहर मौजूद हूँ कैनॉट प्लेस में, और यहाँ मैंने कुछ लोगों से बात करी जो जो यहाँ के बैंक जो खाता धारक हैं। एक बात समझ में आती है कि वो अपने लॉकर्स को लेकर शायद उनके पास इतनी जानकारी नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे हमने पूछा कि आपके साथ में अगर इस तरह की कोई घटना होती है तो आप क्या कुछ कर सकते हैं, क्या आप अपने सामान की सूचना बैंक के साथ देते हैं या जो भी इस तरीके के मसले हैं, तो ये बात कुल मिलाकर निकल के आती है कि वो अपने लॉकर के जो जितनी भी जानकारी है वो उससे ज़्यादा अनजान है एक तरीके से, और ऐसी घटना में क्या कुछ करे वो उनको क्लियर नहीं है। लिहाजा जो जैसा हमारे एक्सपर्ट भी बता रहे हैं कि क्या कुछ किया जाना चाहिए प्रिकॉशनरी मेजर के तहत, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है यहाँ से। और लोग भी ये मानते हैं कि इसमें बैंक को भी अपनी जिम्मेदारी यहाँ पे निभानी होगी, क्योंकि जो कंज्यूमर का जो जो बिलीफ है, जो उसका विश्वास है, वो बैंकिंग प्रणाली पे है, तभी वो अपना घर छोड़ के यहाँ बैंक के लॉकर तक पहुँचता है।
हम्म वाकई अब जो ये बड़ी वारदात सामने है उसके बाद सबक सीखने की बेहद ज़्यादा ज़रूरत है, और कैसे कॉम्पनसेशन मिलेगा इस पूरी प्रक्रिया को समझने के बाद लोगों में जागरूकता आने की ज़रूरत है कि बैंक लॉकर में अगर सामान रखते हैं उसका पूरा जो फोटोकॉपी है, दस्तावेज का जो एक रसीद है वो अपने पास ज़रूर रखें।
जी स्वाति।
ये ग्राहकों के लिए जानना बेहद ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया वी के सूरी साहब, श्रीराम खन्ना जी, एसी महाजन जी और साथ ही समीर दीक्षित हमारे सहयोगी हमारे साथ इस पूरी रिपोर्ट और इस डिस्कशन में जुड़ने के लिए।